हीना खान ने रियालिटी शो बिग बॉस सीजन 11 में कंटिस्टन की तौर पर हिस्सा लिया था। इसी भी शो में हीना खान कई बार ऐसी चीजे कह गई जिसके चलते उन्हें ट्विटर पर ट्रोल किया जाता। वही अब ऐसे लगता है कि हीना खान और ट्रोलर का एक अनुका रश्टा सा बन चुका है। मुबारक हीना खान के इस ट्वीट के सामने आने के बाद एक्ट्रिस को लोगों ने ट्रोल करना शुरू कर दिया कि आज दूसरी सहरी है एक यूजर ने हीना खान को ट्वीट कर लिखा महतरमा आज दूसरी सहरी थी आपने बेव कोफी के चक्कर में एक रोजा काजा कर दिया खेर आपको भी जुम्मा मुबारक दुआउं में याद रखिएगा यूजर के इस ट्वीट को देखने के बाद हीना खान आग बबुली हो गए हीना खान ने यूजर को जवाब देना ही सई समझा इसके चलते हीना खान ने लिखा कि महतरम मुंबल में पहली सहरी और पहला रोजा आज से ही है आपने बेव कूफी के चकर में पूरी जाज परताल नहीं की खेर आपको भी जुम्मा मुबारक और दुआउं में याद जरूर रखिएगा बतादी कि हीना खान उन पॉपुलर सेलेब में से एक है जो आई दिन ट्विटर पर ट्रोल होते रहते है बतादी कि हीना खान ने रियालिटी शो बिग बॉस 11 में कंटेस्टन की तौर पर हिस्सा लिया था इस शो के बीच में हुए कई उतार चड़ाओं के वज़ों से उन्हें ट्विटर पर कई बार ट्रोल किया जाता था बीच अक्सर तक्रार होती रहती थी वही हीना खान विकास गुपता और अर्शी खान की बीच कभी दोस्ती तो कभी दुश्मनी जैसे संबन देखी गए फिलाल हीना खान इन दिनों कई फैशन शोज में नज़र आ रही है जबकि हीना इस बीच एक शॉट फल्म में भी काम कर रही है स्मार्टफोन नाम की शॉट फल्म में हीना कुनाल रॉय कपुर के साथ काम कर रही है खैर हीना खान अक्सर तारी फोन से ज्यादा ट्रोल में शामिल होती है लोगो द्वारा हीना खान को ट्रोल किया जाना कितना सही और गलत है ये आप हमें जरूर बताईए नीचे कॉमेंट करिए आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक शेर कॉमेंट कीजिए और हिंदी रश को सब्सक्राइब करिए